Hello student, welcome to my channel once again. बच्चों, इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट बातें जिन्हें अगर आप लोगों ने अप्लाई कर दिया तो compartment का पेपर आपका चुटकियों में निकल जाएगा। सबसे पहली बात, leave your comfort zone, leave your phone after this video. बिल्कुल मैं आपको बता रहा हूँ, ये बात ध्यान रखना बच्चों, इस टाइम पे कोरोना के चक्कर में मैक्सिमम लोग घर पर हैं, घर पर हैं, आराम कर रहे हैं, बिस्तर पर लेटे हुए हैं, चाय पी रहे हैं, कॉफ़ी पी रहे हैं, ठीक है। मैक्सिमम टाइम अपना मोबाइल पे डिवोट कर रहे हैं, मैक्सिमम टाइम आप लोग ऑनलाइन क्लासेस ले रहे हैं, मैक्सिमम टाइम आप लोगों ने कभी लैपटॉप खोल रखा है, कभी मोबाइल खोल रखा है, पूरा कंफर्ट जोन चल रहा है। तो बच्चों आपको ये त्यागना पड़ेगा कुछ दिनों के लिए, बिल्कुल ऑनलाइन बंद कर दीजिए। ऑनलाइन पढ़ाई हो भी नहीं सकती इस टाइम पे, क्योंकि आप लोगों के compartment के पेपर हैं। एन सी ई आर टी खोलिए, ठीक है, पुराने क्वेश्चंस देखिए, जो पुराने आपके पेपर्स आए हुए हैं पिछले चार पाँच साल के, उनको तैयारी कीजिएगा। और हाँ, लिख के देखना, ये नहीं कि आप आराम से लेटे हुए लेट के बैठे उसको पढ़ रहे हैं, नो दैट, ऐसा आपको करना ही नहीं है। तो सबसे पहला पॉइंट आपका बच्चों ये था कि फ़ोन से आप बिल्कुल दूर हो जाओ। दूर होने का मतलब है कि उसको स्विच ऑफ कर ही रख दो या अपने पेरेंट्स को दे दो। और मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अगर आप सोच रहे हैं कि चलो मैं मोबाइल नहीं देखूँगा, मैं गेम नहीं खेलूँगा या मैं ऑनलाइन क्लासेस वगैरह नहीं देखूँगा, और आप अपना मोबाइल अपने पास ही रख के छोड़ देते हैं, तो पता है क्या होता है, अचानक ही मैसेज आएगा, मैसेज की टोन बजेगी, आपका फ़ौरन कंसंट्रेशन ब्रेक हो जाएगी। आप सोचोगे यार देखूँ ना देखूँ, देखूँ ना देखूँ, सोचोगे यार देख लेता हूँ दोस्त का व्हाट्सअप होगा, आपने फटाफट व्हाट्सअप खोल के देख लिया, टाइम वेस्ट हो गया। और अगर कुछ ऐसी बात निकल आई जिससे आपका माइंड ख़राब हो गया, या कोई भी ऐसी बात हो जाती है कई बार जिससे आप एक्साइटेड हो जाते हो, या हो सकता है दोस्त ने किसी की लड़ाई हो गई हो, या कुछ मतलब कुछ भी हो सकता है, तो और दिमाग ख़राब होगा। इससे बेटर मैसेज, कॉल्स, फ़ोन, इससे बिल्कुल दूरी बना लो अगले एक हफ्ते के लिए, अगर आप लोगों के compartment के पेपर हैं तो, ठीक है, तभी आप लोग सुखी रहोगे। तो पहला ही था कि आपको अपने फ़ोन से दूर रखनी है, दूरी रखनी है, आपको लैपटॉप कंप्यूटर से दूरी बना के रखनी है और आपको अपने कंफर्ट जोन से निकलना है। दूसरा पॉइंट, हर उस बंदे से आपको दूरी बनानी है जो आपके परिवार के अलावा आपके संपर्क में है, यानी कि पेरेंट्स के अलावा, भाई बहन के अलावा जितने भी यार दोस्त हैं, जितने भी रिलेटिव्स हैं, जो आपके नियर अराउंड चालीस प्लस लोग होते हैं ना, ये चालीस प्लस लोग वही होते हैं जो आपको ना हमेशा नेगेटिव बोलेंगे, हमेशा डिमोटिवेट करेंगे। आप किसी भी रिश्तेदार के यहाँ चले जाओ, अरे तेरा तो compartment का पेपर है बेटा, आप पढ़ ले नहीं तो मुश्किल हो जाएगा। इस तरह की जो टोन होती है ना, ये टोन यहाँ, यहाँ हर्ट करती है। तो किसी भी रिलेटिव से जब तक आपका compartment का पेपर अब ना हो जाए, आपको संपर्क नहीं बनाना, ना व्हाट्सअप पे, ना कॉल पे, और ना ही मिलने जाना है। मिलने तो अब जाना ही नहीं है, कोरोना काल चल रहा है आप लोगों का, ठीक है। फर्दर दोस्त, जी हाँ, दोस्त से भी मैं आपको मना कर रहा हूँ, हालांकि दोस्त हमारी लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स ही हैं, फ्रेंड्स से तो प्यार होता ही है, पर बच्चों इस टाइम पता है क्या होगा, कुछ दोस्त ना बड़े खुरापाती होते हैं। जैसे कि मान लो किसी compartment Clear हो गई या किसी का Exam Clear हो गया और आपकी compartment है, तो वो आपको ना बार बार एक्साइटेड करेगा, बार बार ये करेगा कि तेरे तो तूने तो क्लियर नहीं करा, तू कैसे क्लियर करेगा, मतलब उससे बात ही मत करो ना आप एक हफ्ते के लिए जब तक आपका Exam नहीं आता।
और अगर वो भी compartment में आपके साथ बैठा है तो फिर वो आपसे कहेगा कि तूने क्या ये कर लिया, तूने ये क्वेश्चन कर लिया, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, मेरे सर ने ये बताया था, तूने ये कर लिया। तो इस तरह की जब बातें आएंगी ना तो आप और ज़्यादा डिप्रेशन में आ जाओगे। तो दूसरी बात ये थी, अपने आसपास के जो चालीस पचास लोग हैं उनको बिल्कुल भूल जाओ जब तक compartment का पेपर आपका नहीं होता। सिर्फ आपके पेरेंट्स आपके पास होने चाहिए, आपके भाई बहन आपके पास होने चाहिए, बस, एंड नथिंग एल्स। बच्चों, इस दुनिया में हर तरह के लोग हैं, कुछ खुराबाती भी हैं और कुछ अच्छे भी हैं। अब आप मेरे एग्जाम्पल ले लीजिए, मैंने क्या कभी आपको अपने चैनल पे आज तक गाली दी है? नहीं दी ना। हमेशा मैंने आप लोगों को या तो पढ़ाई के बारे में बताया, या कोई न्यूज़ आती है तो मैं वो बताता हूँ, या अपनी ट्रिक्स वगैरह डालता हूँ। फिर भी काफ़ी लोग ऐसे होते हैं जो गाली देने से बाज नहीं आते। कोई कोई बच्चा तो बहुत गंदी गंदी गालियाँ भी कमेंट करके चला जाता है। अब मुझे समझ नहीं आता कि वो माँ बहन की जब गाली दे रहे हैं तो या तो उनके घर परिवार का माहौल ही ऐसा है, या फिर हो सकता है वो सूर्यदेव का वरदान हो कि भैया डायरेक्ट ही पैदा हो गया हो, इट इज़ पॉसिबल। तो पहले तो मैं क्या करता था, इन बच्चों की ना जवाब देता था, क्योंकि भाई जब आप गाली सुनते हैं तो एक्साइटमेंट तो आ ही जाता है, फिर मेरे को भी गुस्सा आता था। लेकिन अब मैंने क्या करना शुरू कर दिया, ज़्यादातर मैं ऐसे कमेंट देख के ना बच्चों को हाइड कर देता हूँ, बात ख़त्म। अरे अगर दो चार सौ पाँच सौ हज़ार दो हज़ार बच्चे मैं हाइड भी कर दूंगा तो क्या फ़र्क पड़ेगा। मत देखो भैया, जो हमारे सब्सक्राइबर हैं, जो अच्छे सब्सक्राइबर हैं, वो मुझे मिलेंगे, वो अपने आप मेरे व्यूज़ बढ़ा देंगे। तो बच्चों ये था सेकंड पॉइंट कि आपको ना ऐसे खुरापाती लोगों से बिल्कुल दूर रहना है जब तक आपका compartment पेपर नहीं हो जाता। तीसरी बात, तीसरी बात बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट है, और वो ये है, मैं आपको पिछली वीडियो में बता चुका हूँ कि जो भी आप तैयारी कर रहे हो compartment की, सिर्फ उतना करना जितना आप कर सकते हो। कहने का मतलब ये है कि अगर आपको थर्टी थ्री परसेंट चाहिए तो आप चालीस परसेंट की तैयारी करो, साठ परसेंट की तैयारी नहीं करनी तो छोड़ दो, पचास परसेंट तक कर लो, मतलब जितना आप मैक्सिमम कर सकते हो। बट मैक्सिमम मतलब ये नहीं कि आप सब कुछ करना शुरू कर दो कि भाई मेरे को तो ज्योमेट्री भी करनी है मैथ्स में, अगर टेंथ में compartment है जबकि आपने आज तक करी नहीं, वो करो पॉइंट टू पॉइंट जो हर साल आता है। और आप जो अपने टीचर से ट्यूशन पढ़ते हो ना, उनसे पता करो, उनसे बात करो। हर टीचर को पता होता है कि हर साल इतना पोर्शन एग्ज़ाम में आता है और हर साल इतना पोर्शन करके जाएगा तो बच्चा पास हो जाएगा। तो उसी पे आप लोग अपना दिमाग लगाइए, फालतू करने की ज़रूरत नहीं है। लास्ट के तीन चार साल के जो पेपर्स हैं वो कर लीजिए, और जो भी इंपॉर्टेंट है ना सिर्फ उसी पे आपको अपना दिमाग लगाना है। चौथी बात बच्चों, टाइम मैनेजमेंट। टाइम मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ये मैं आप हर बार बताता हूँ अपनी वीडियोस में कि जब आप बोर्ड का पेपर देने जाते हैं, या जब आप कोई कंपटीशन देने जाते हैं, जब आप आई I T Y T का कंपटीशन देने जाते हैं, या जब आप S S C, bank P O, M B A, CAT वगैरह पेपर देने जाते हैं, तो आप लोगों को टाइम का बहुत ध्यान रखना होता है। कैसे? जैसे कि मान लीजिए छः नंबर का क्वेश्चन है ट्वेल्थ में, तो उसमें छः सात मिनट या आठ मिनट ही लगने चाहिए। अगर बच्चे उसे पंद्रह मिनट लगा दिए तो उसका आगे का पेपर छूट जाएगा। ये मैं आपको हर वीडियो में बताता हूँ।
पर आज मैं आपको ना उसका उल्टा बोल रहा हूँ। There is no time management. Compartment वालों के लिए कोई टाइम मैनेजमेंट रखना ही मत बच्चों। आप ये समझो 50% के लिए आपको 3 घंटे मिल रहे हैं। पहले आप 80 नंबर का क्वेश्चन करते थे पूरा पेपर, तो आपको 3 घंटे मिलते थे। अब आप ये सोच के जाना कि आपको 3 घंटे में 40 नंबर का करना है। दैट मीन्स अगर आपको एक क्वेश्चन में 5 मिनट देने हैं, आप आराम से तसल्ली से करना, 10 मिनट लगाना उसमें, आराम से प्रॉपर मार्जिन डालना, ठीक है। पूरा जो भी आता है ना उसको इतना सुंदर सजा के लिखना कि टीचर अगर 4 नंबर क्वेश्चन है ना तो 4 में से 4 दे दे, वो आधा नंबर भी ना काटे। फॉर एग्जाम्पल आप लोग अगर थ्योरम लिख रहे हैं 10th क्लास में मैथ्स में, तो थ्योरम में गिवन पे अंडरलाइन कर दो, प्रूफ पे अंडरलाइन कर दो, प्यारा सा डायग्राम बना दो, ठीक है, प्रॉपर मार्जिन डाल दो, सुंदर सुंदर राइटिंग लिख दो, लास्ट में प्यारा सा लिखो हैंड्स प्रूव्ड। ऐसा करना है आपको। आप कंस्ट्रक्शन बना रहे हो, क्लियर ग्राफ मतलब क्लियर फिगर बनाओ बहुत तरीके से प्यार से, और जो स्टेप्स लिखने होते हैं ना उसको भी बढ़ा के थोड़ा सा इस तरह से लिख दो कि जो टीचर है ना उसको वो पूरे नंबर ही दे दे, बस वो काटे ना, उसे काटने का मौका ही मत दो। तो there is no time management, tension मत लेना, जल्दी करने की कोशिश भी मत करना। कोई भी क्वेश्चन आप जल्दी करोगे ना तो कैलकुलेशन मिस्टेक हो जाती है। फॉर्मूले वगैरह भूलना मत, फॉर्मूला लिख देना बीच में, कोई भी आपको अगर फॉर्मूला आता है तो फॉर्मूले के भी नंबर होते हैं। तो बच्चों ये थी आप लोगों के लिए चौथी बात कि आपको टाइम मैनेजमेंट का ध्यान नहीं रखना, आराम से करना, 3 घंटे मिलेंगे, no tension at all, clear. पांचवी और बहुत इंपॉर्टेंट बात बच्चों आप लोगों को बताने जा रहा हूँ, ये आप लोगों ने भी कभी ना कभी सुना ही होगा कि काफ़ी सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो लोग ना पूरी 100 के 100 नंबर की तैयारी करके जाते हैं और सोच के आते हैं कि 100 में 100 नंबर आएंगे, फिर भी कुछ ना कुछ ऐसी गड़बड़ होती है, या तो उनकी एग्ज़ाम में तबीयत ख़राब हो जाती है, ठीक है, या फिर सपोज़ एग्ज़ाम में जाके कुछ भूल जाते हैं, या रात को उनकी नींद पूरी नहीं होती, या जो वो करके जाते हैं वो क्वेश्चन नहीं आता। तो जो बच्चा 100 नंबर वाला है ना उसके 100 में से 80 नंबर रह जाते हैं। 100 की तैयारी थी, रह गए 80। अब दूसरी जगह एक और बच्चा है, सपोज उसकी तैयारी नहीं थी, वो उसको ज़्यादा कुछ नहीं आता था, 70-80 नंबर का आता था, लेकिन जब वो एग्ज़ाम में गया तो बिल्कुल फ्रेश था, ठीक है, वो एग्ज़ाम में कुछ भूला भी नहीं, और अचानक ही वही क्वेश्चन आ गया जो वो सुबह बैठ के रट कर गया था, उसके निकला है 95 नंबर। तो मतलब एक ऐसा बच्चा जो एवरेज था, जिसके 95 की उम्मीद नहीं थी, उसके 95 निकला है, और एक ऐसा बच्चा जिसके 100 में 100 की उम्मीद थी, उसके 80 नंबर आए हैं। तो इसके पीछे एक्चुअल में रीज़न क्या है? तो बच्चों इसके पीछे ना सिर्फ एक ही रीज़न है, एंड दैट इज़ लक। अब लक कैसे बनता है मैं आपको बताता हूँ। Now the question is what is luck. बच्चों लक कभी भी ना कोई ऊपर से लेके पैदा नहीं होता, लक भी इसी दुनिया में बनाया जाता है। अब लक बने तो कैसे बने, मैं आपको दो बातें बता रहा हूँ, ध्यान रखना। सबसे पहली बात, आपको अपने पेरेंट्स की रेस्पेक्ट करनी है, यानी कि सुबह उठो, उठते पेरेंट्स के पैर छू लो, उनको विश करो, ठीक है, उनको गुड मॉर्निंग बोलो, उनसे प्यार से बात करो, उनकी रेस्पेक्ट करो। उसके बाद बच्चों जो आपके पेरेंट्स की दुआएं निकलती हैं आप लोगों के लिए, जब वो आपको सर पे हाथ रख के बोलेंगे कि बेटा तू सक्सेस होगा, तो अपनी लाइफ में सक्सेस होगा, तू हमेशा पास होगा, बस ये समझ जाना कि वो इतना वर्क करेगी कि एकदम से ना आपका लक बन जाएगा।
और जो क्वेश्चन आप सुबह के टाइम देख कर जाओगे, रट के जाओगे, या जो आपने दो तीन साल के पेपर करे होंगे उन्हीं में से आपको वहाँ पर एग्जाम में क्वेश्चन मिलेगा। फ्रेश माइंड होगा, आपको सब याद आ जाएगा और आप उसे फोड़ के चुपचाप compartment Clear करके बाहर आ जाओगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है बच्चों, बड़ों की इज्जत करना बहुत ज़रूरी है, वही आपको लक बना के देगी और वही आपका पूरी लाइफ में काम आएगा। दूसरी बात, ऊपर वाले की पूजा करना। अगर आप भगवान को मानते हैं उसको याद रखो, अल्लाह को मानते हैं उसको याद रखो, वाहेगुरु को मानते हैं उसको याद रखो, जीसस क्राइस्ट को मानते हैं उसको याद रखो। मतलब जो भी है जिसकी भी आप पूजा करते हैं, हनुमान जी की, शेरावाली माता की, भोलेनाथ की, जिसकी भी आप पूजा करते हैं ना, उसकी थोड़ी थोड़ी आप पूजा करें डेली। मैं नहीं कह रहा कि आप आधा आधा घंटा लेके बैठ जाएं, आप सिर्फ इतना कर दो, सुबह उठो, उठते ही जैसे आप नीचे बिस्तर से पैर रखो, ऊपर वाले का शुक्रिया अदा करो इस लाइफ के लिए कि हे प्रभु तेरा बहुत बहुत शुक्रिया, तूने हमें ये गोल्डन लाइफ दी, हमें आंखें दी देखने के लिए, हमें हाथ दिए, हमें दिमाग दिया, तेरा बहुत बहुत शुक्रिया। इतना बोल दो बच्चों, और फिर देखो अगर आपका लक ना बन जाए तो। That is very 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 important. तो बच्चों इस वीडियो में आपको ना ये पांच इंपॉर्टेंट बातें बताना चाह रहा था, करके देखोगे हंड्रेड परसेंट काम आएंगी। एक लास्ट में आपको और बता रहा हूँ, फ्री में एडवाइस दे रहा हूँ, ध्यान रखना। जब भी आप अपने सेंटर पे जाओगे ना compartment का पेपर देने के लिए, तो वहाँ पर जाके ना सीधा आपको स्कूल के अंदर एंटर करना है, सीधा आपको पेपर देना है, इन बिटवीन किसी से बात नहीं करनी। जैसे कि कई बार क्या होता है, बच्चे बाहर खड़े होते हैं, झुंड बना के खड़े हो जाते हैं, या आपका कोई यार दोस्त आपको मिल गया, ठीक है, वो आपसे पूछेगा तूने क्या कर लिया compartment में, आप कहोगे मैंने ये करा, वो कहेगा अरे तूने ये नहीं करा, ये थ्योरम तो बहुत इंपॉर्टेंट थी, ये वाला क्वेश्चन तो बहुत इंपॉर्टेंट था। बस आप वहीं डिप्रेशन में आ जाओगे, चाहे वो क्वेश्चन आए या ना आए, पर आपका दिमाग पाँच दस मिनट में पूरा ख़राब हो जाएगा। तो जो आता होगा ना वो भी घूम जाएगा। तो जब भी आप पेरेंट्स के साथ जाओगे, पेरेंट्स ही आपको छोड़ने जाएंगे, यहाँ तक मेरे को उम्मीद है इस टाइम पे, उन्हीं के साथ रहना, किसी से बात मत करना, सीधा एग्जाम में जाना और एग्जाम में फटाफट पेपर फोड़ के compartment Clear कर लेना। बस इतना ही आपको करना है। तो बच्चों आज की वीडियो में इतना ही था। Thank you very much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Best of luck from my side.